जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Quality Education के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। अगर आपने मेरा पिछला लेक्चर देखा होगा फाइव आईज के दौरान, तब मैंने एक बात कही थी आपसे कि किस तरह से अब जापान फाइव आईज का सिक्स्थ पार्ट बनना चाह रहा है और वो उस ग्रुप का, इस इनफॉर्मल ग्रुप का, इस सर्विलेंस इंटेलिजेंस ग्रुप का, इस इंटेलिजेंस अलायंस का सिक्स्थ आई बनना चाह रहा है और छठी आंख बनना चाह रहा है। उस दौरान जापान ने कुछ डील करी थी, जापान और ऑस्ट्रेलिया नज़दीक आए थे, उन्होंने आपस में कुछ अग्रीमेंट किए थे, डील करी थी, जिस संदर्भ में ये पता चला था, हमने इस बारे में बात करी थी किस तरह से China और सोलोमन आइलैंड जब साथ में हो गए थे, China और सोलोमन आइलैंड साथ में हुए थे, उसके बाद जापान ने जाके या फिर ऑस्ट्रेलिया ने जाके जापान को अपने जाके उनकी मीटिंग हुई थी, एग्रीमेंट हुए थे और तमाम तरह की बातें हमने डिस्कस करी थी। तो आज हम जानेंगे China का और सोलोमन आइलैंड का एंगल, जो ये बहुत ज़रूरी एंगल है, ये बहुत ज़रूरी बात है जिसके अंदर Taiwan का भी बहुत अच्छा संदर्भ है। पूरी बात हम जानेंगे कि China Taiwan के बीच में क्या रिलेशन है, Taiwan सोलोमन से किस तरह से कनेक्टेड है और सोलोमन किस तरह से China से अभी कनेक्शन में आ रहा है। तो जानेंगे, पूरा विश्लेषण करेंगे इसका डिटेल में जाके। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहली बात ये न्यूज़ मैंने आपको बताई थी कि किस तरह से ऑस्ट्रेलिया ने, किस तरह से Australian official raises serious concern, Australia के जो लोग हैं with with China about Solomon Islands deal. अब देखिए यहाँ पे डील तो सोलोमन आइलैंड और China के बीच में हो रही है, लेकिन इससे सबसे बड़ी दिक्कत किसको हो रही है? ऑस्ट्रेलिया की हो रही है। और when I am saying Australia, Australia से सीधा मतलब है वेस्टर्न कंट्रीज। ऑस्ट्रेलिया का मतलब सिर्फ अकेला ऑस्ट्रेलिया नहीं है, इसका मतलब है वेस्टर्न कंट्रीज, जिसका मतलब है यूएसए, इंग्लैंड, जितने भी जो भी वेस्टर्न कंट्रीज है, जो पूरा यूरोपियन, जो यूरोपियन के जो देश हैं, वो सभी देश इससे कनेक्शन में आते हैं जब हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया। क्योंकि ये जो मैंने आपसे बात करी थी एंग्लो स्फेयर, एंग्लो स्फेयर जो इंग्लिश बोलने वाले जो देश हैं, जो वेस्टर्न देश कंसिडर किए जाते हैं, उन सभी को इश्यू हो रहा है जब सोलोमन आइलैंड की सिक्योरिटी डील हुई है China के साथ। देखिए जब भी हम सिक्योरिटी डील की बात करते हैं तो एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि जब भी हम सिक्योरिटी एग्रीमेंट की बात करते हैं तो डेफिनेटली वहां पे कुछ ना कुछ मिलिट्री डिप्लॉयमेंट की बात होगी, कुछ ना कुछ मिलिट्री इक्विपमेंट की बात होगी, जिस तरह से टैंक्स हो गए, मिलिट्री हो गए, नेवल बेसिस हो गए, सिक्योरिटी के संदर्भ में सारी बातें होती है। तो इससे डेफिनेटली जो बाकी के जो दूसरे देश हैं और खास करके जो जो पश्चिमी देश हैं, वेस्टर्न देश हैं, उनके अंदर थोड़ी थोड़ी सी चिंता तो डेफिनेटली जगेगी कि ऐसा क्या हो रहा है कि सोलोमन आइलैंड मिल रहे हैं जाके China से, और China इसका किस हद तक मिसयूज कर सकता है या फिर किस हद तक हम लोगों को इनसिक्योर कर सकता है। तो जानेंगे इस, इस बारे में पूरी तरह से। देखिए इस मैप के अंदर आप देख सकते हैं China इधर है, Taiwan बिल्कुल नजदीक है China के, और यहाँ पे सोलोमन आइलैंड, सोलोमन आइलैंड नजदीक है ऑस्ट्रेलिया के। तो डेफिनेटली अगर China के रिलेशन, अगर China के रिलेशन सोलोमन आइलैंड के साथ अच्छे होंगे, अगर यहाँ पे सिक्योरिटी एग्रीमेंट होगा, तो डेफिनेटली इससे ऑस्ट्रेलिया नर्वस होगा। क्यों? क्योंकि अगर China यहाँ पे अगर अपना मिलिट्री बेस कर लेता है, क्योंकि बात है सिक्योरिटी एग्रीमेंट की, और मैंने जैसा आपको बोला है सिक्योरिटी एग्रीमेंट की जब भी बात आती है तो वहाँ पे मिलिट्री डिप्लॉयमेंट की बात आती है, जो भी टैंक्स होते हैं, मिलिट्री एग्रीमेंट है, सिक्योरिटी होती है, सभी चीज़ें वहाँ पर आती है और वहाँ पे ट्रूप्स की बात आती है। तो अगर यहाँ पे मान लो कल ना कोई China अपने नेवल बेसिस यहाँ पे लगा देता है तो सबसे बड़ा, सबसे नज़दीकी थ्रेट कौन होगा? ऑस्ट्रेलिया होगा। और आपने देखा होगा अगर हम बात करें क्वाड की, अगर हम बात करें क्वाड की, और बात करें फाइव आईज की, तो इसी दोनों के अंदर ऑस्ट्रेलिया और यूएसए कॉमन है, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए कॉमन है। अगर ऑस्ट्रेलिया को दिक्कत होगी तो डेफिनेटली यूएसए को भी दिक्कत होगी, इसलिए ये इशू इतना ज्यादा बड़ा हो गया था। बाकी देखिए, बाकी फिजिकली दोनों के डिवीजन डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, तो ये Taiwan को लेकर China को लेकर बहुत कंसर्न है। यहाँ पर, यहाँ पे देखिए ये ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया थोड़ा सा ऊपर कहाँ पर है, सोलोमन आइलैंड यहाँ पर रहता है। अब सोलोमन आइलैंड एक ओशियाना एक कॉन्टिनेंट है जिसको हम सेवन मेजर कॉन्टिनेंट में तो नहीं काउंट करते हैं, लेकिन यस ये भी एक एंटिटी है, ये भी एक जरूरी हिस्सा है, ये इसको भी कॉन्टिनेंट माना जाता है क्योंकि ये आइलैंड है। बेसिकली सोलोमन आइलैंड एक आर्किपेलागो है। आर्किपेलागो क्या होता है? A group of many islands, बहुत सारे दूसरे आइलैंड्स का बहुत बड़ा ग्रुप, एक झुंड। तो इसलिए सोलोमन आइलैंड आता है इस आर्किपेलागो के अंदर, ओशियाना, ओशियाना रीजन के अंदर। थोड़ा सा जान लेते हैं सो, सोलोमन आइलैंड के बारे में। इसका जो रियल नेम है जो उसको वहां पे बोला जाता है, जैसे आ, इंडिया पूरी दुनिया को जानते हैं, इंडिया भारत को जानते हैं सभी इंडिया के नाम से, लेकिन हम यहाँ क्या बोलते हैं, भारत बोलते हैं। तो अलग दूसरा नाम भी, तो उनका जो लोकल नाम है वो इस तरह से इस, इस नाम से जाना जाता है। उसके बाद वहाँ के प्राइम मिनिस्टर है मनासे सोगावरे, मनासे सोगावरे वहाँ के हैं। कैपिटल इसका होनियारा है, होनियारा कैपिटल है। पॉपुलेशन की तकरीबन साढ़े सात लाख है, आठ लाख, साढ़े सात लाख इसका, साढ़े सात लाख इसका पॉपुलेशन वहाँ की इतनी है। ब्रिटिश मोनार्क, बेसिकली आज का head of state British monarch है, क्योंकि 1975 तक तो 1975 तक ये सीधे सीधे डायरेक्ट तौर पर ब्रिटिश के अंडर में था, लेकिन उसके बाद ये सोवरेन हो गया, रिपब्लिक हो गया। लेकिन जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया है, जिस तरह से आज ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, वैसे ही आज भी इनका सोलोमन आइलैंड का जो हेड ऑफ स्टेट है, जो अपने जैसे हमारे यहाँ पर राष्ट्रपति होता है, वैसे वहाँ पे हेड ऑफ स्टेट आज भी ये ब्रिटिश मोनार्क को मानते हैं। लेकिन ये कोई कॉलोनी नहीं है, ये अपने आप में संपूर्ण सोवरेन देश है। 1975 के बाद ये सोवरेन बन गया था। इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है, ऑफिशियल रिलीजन इनका अभी ऐसा है नहीं, सेक्युलर नेशन है, कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, जैसे पाकिस्तान का इस्लाम है उस तरह से नहीं है। Total area, total area monetary unit आज भी वहाँ पे सोल, सोलोमन आइलैंड का डॉलर इस्तेमाल होता है। तो इस तरह से देखा जाता है किस तरह से ये वेस्टर्न इन्फ्लुएंस के अंदर आ, हमेशा से रहा है शुरुआत से, जैसे ब्रिटिश मोनार्क हो गया, इंग्लिश, इंग्लिश जो स्फेयर होता है, एंग्लो स्फेयर होता है, उसके अंदर है पॉपुलेशन रैंक, पॉपुलेशन प्रोजेक्शन, ये सभी चीज़ें हैं इसके बारे में सोलोमन आइलैंड के बारे में। हमको ये भी देखने को मिलता है कि वर्ल्ड वॉर टू के दौरान बैटल ऑफ गुआदाकनाल भी यहाँ पर हुआ था, क्योंकि जो सोलोमन आइलैंड है पहले ब्रिटिशर्स का पार्ट था, जैसा मैंने आपको बताया कि 75 तक ब्रिटिश मोनार्क के अंदर डायरेक्ट कंट्रोल में था, लेकिन अब वो सोवरेन देश हो गया है। ये अब ये एक अपने आप में खुद में एक देश है और ये ब्रिटिश मोनार्क के अंडर अधीन नहीं है। लेकिन पहले ये एक कॉलोनी था, जैसे न्यूजीलैंड हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, वैसे ये भी एक ब्रिटिश का कॉलोनी था। लेकिन इसी, इसी कारण से क्योंकि ब्रिटिश बहुत बड़ा हिस्सा था वर्ल्ड वॉर टू का, तो इसलिए जो सोलोमन आइलैंड था ये भी वर्ल्ड वॉर टू का हिस्सा बन गया था। यहाँ पर भी जापानीज ट्रूप्स डिप्लॉय किए गए थे। तो ये चीज़ें आपके लिए जाननी जरूरी है। अब देखिए, जब से China ने और सोलोमन आइलैंड ने अपनी ये पूरी ट्रीटी कर, ट्रीटी करी है, उस दौरान यूएसए को सबसे बड़ी दिक्कत हुई है। मैंने बताया आपको, ऑस्ट्रेलिया को दिक्कत होगी तो दर्द किसको होगा, यूएसए होगा। तो यूएस डेलीगेशन क्या कहते हैं, they have warned Solomon Island prime minister over security pact with China. उन्होंने उनको वार्निंग दी है। आप मानिए, आप मैं कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि सोलोमन आइलैंड एक रिपब्लिक है, एक, एक सोवरेन देश है, अपने आप में किसी के अधीन नहीं है, फिर भी यूएसए वार्न कर रहा है। कहते हैं ना, मैं तेरे को चेतावनी देता हूँ, तो चेतावनी कौन किसको देता है?
चेतावनी क्या वो उसके आपके गुलाम है, क्या वो आपके अधीन है, आप चेतावनी कैसे दे सकते हैं? तो यहाँ पे यूएसए क्या कर रहा है, वार्न कर रहा है सोलोमन्स को कि आपने China के साथ अग्रीमेंट क्यों किया है, या तो इस अग्रीमेंट को वापस ले लीजिए। कहने का मतलब है कि जो यूएस डोमिनेंस है, ये जो यूएस थ्रेट है, या फिर कह लीजिए यूएस नर्वसनेस है, किस तरह से अमेरिका आज नर्वस हो रहा है सोलोमन आइलैंड और China के रिलेशन को लेकर, ये चीजें इस स्टेटमेंट में दिखती है यूएस डेलीगेशन ने जो दी है। स्कॉट मॉरिसन, ये कौन है? ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर, ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। इन्होंने क्या बात बोली है और स्कॉट मॉरिसन से, Chinese military base in Solomon Island would be red line for Australia. Red line का मतलब देखिए, जियोपॉलिटिक के अंदर रेड लाइन का मतलब ये होता है, जैसे रेड लाइन है, इसे कहते हैं लक्ष्मण रेखा का नाम आप दे सकते हो। जैसे ये लक्ष्मण रेखा है, अगर आप इस लक्ष्मण रेखा को क्रॉस करते हो तो उसके बाद आ, आ, कहते हैं ना परिणाम के परिणाम जो भी होगा वो उसके जिम्मेदार आप होगे, इसके बाद जो भी परिणाम होंगे उसके जिम्मेदार आप होगे। तो स्कॉट मॉरिसन ने बोला है, जो ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने बोला है कि ये जो रेड लाइन अगर China Solomon island के अंदर ने, नेवल बेस बनाता है सिक्योरिटी एग्रीमेंट के थ्रू, इसका मिसयूज करता है और ऑस्ट्रेलिया को डराने की कोशिश करता है, तो वो China रेड लाइन को क्रॉस कर देगा। उसके बाद हम इनसे डरेंगे नहीं, उसके बाद जो भी सिचुएशन होगी, जो भी कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, जो भी परिणाम होंगे, उसके लिए सिर्फ China जिम्मेदार है। अब जहां तक ये बात है, आपको नहीं लगता कि यही सेम बात एक बार रशिया ने करी थी यूक्रेन के संदर्भ में? रशिया ने भी तो यही बोला था कि अगर आप यूक्रेन में आते हो तो वो आप अपनी रेड लाइन क्रॉस करोगे, लेकिन क्या ऑस्ट्रेलिया ने, क्या अमेरिका ने वो बात मानी थी? तो इसे कहते हैं हिपोक्रेसी, इसे कहते हैं दोगलापन, इसे कहते हैं इसे कहते हैं जो बिन पैंदे के लोटे होते हैं कि जो अपनी बात को काट कर, जो थूक के चाटने वाली जो बात होती है वो यहाँ पे देखने को मिलती है। जिस तरह से आपने रशिया के साथ रशिया को परेशान किया था, उन्हीं के नजदीक वाले देश को अपनी तरफ ले रहे हो और वहां पे नाटो का पूरा एस्टेब्लिशमेंट कर रहे हो, पूरा मिलिट्री बेस लगाओगे, तो डेफिनेटली रशिया पे अटैक करेगा। तो ये एक दोगलापन दिखता है पूरे जो वेस्टर्न, जो पश्चिमी देश है इनका। अब यहाँ पे जब वही चीज China कर रहा है ऑस्ट्रेलिया के साथ, तो ऑस्ट्रेलिया कह रही कि रेड लाइन है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, Biden didn't accept Putin's red line on Ukraine. जो बाइडन है, जो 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 बाइडन है यूएसए के, उन्होंने भी पुतिन की जो रेड लाइन वाली जो वार्निंग थी उसको एक्सेप्ट नहीं किया था, उन्होंने भी एंट्री कर ली थी। तो वही परिणाम है। तो यहाँ पे दिखता है किस तरह से वो एक ही देश है, दो अलग अलग विचारधारा को एक्सेप्ट करता है अपनी कन्वीन अपनी सहूलियत के हिसाब से, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से। यहाँ पे देखिए सोलोमन्स पीएम ने क्या बोला है, says backlash to security negotiation with China very insulting. ये हमारे लिए बहुत बड़ी बेइज्जती की बात है कि अगर आप इस तरह की बात हमें कहते हो कि हम आपको वार्न कर रहे हैं, आप हमें वार्न कैसे कर सकते हैं? क्या कोई भी देश क्या भारत को वार्न कर सकता है कि आप इस देश के साथ रिश्ते अच्छे रखो या बुरे रखो? ये भारत एक किसी के अधीन नहीं है, भारत अपने आप में बहुत बड़ा सोवरेन देश है। तो भारत डिसाइड करेगा, भारत चाहेगा कि जिसके साथ अच्छे रिश्ते रखना है, न्यूट्रल रहना है, नहीं रखना है, वो भारत का टेक है। उसमें कोई और देश कहे, अपनी बात बीच में करे, इंटरफेयर करे, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो वही चीज उन्होंने बोले कि बहुत ज्यादा very insulting for the Solomons. चलिए अब ये जो पूरा हिस्सा है कि क्यों ऐसा हो रहा है कि Taiwan Taiwan का एंगल क्या है, मैं अभी तक Taiwan पर आया नहीं हूँ, डेफिनेटली आऊंगा। तो अभी ऐसा क्यों हुआ है कि जो सोलोमन आइलैंड, सोलोमन के जो प्राइम मिनिस्टर है वो China की तरफ टिल्ट हुए हैं। देखिए 2021 के अंदर, 2021 के दौरान कुछ ऐसे राइट्स हुए थे, कुछ ऐसे दंगे हुए थे सोलोमन आइलैंड के अंदर। वो क्यों दंगे क्यों हुए थे? क्योंकि वहां के कुछ लोगों को ऐसा लगता था कि जो सोलोमन के प्राइम मिनिस्टर है उनका जो झुकाव है वो किसकी तरफ आ रहा है, China के प्रति आ रहा है। देखिए ये सोलोमन आइलैंड है, यहाँ पे China है और China के नजदीक है Taiwan. अब देखिए यहाँ पे जब लोगों को लगा, जब वहां के जो कुछ ग्रुप होते हैं उनको ऐसा लगा कि सोलोमन आइलैंड, अब देखिए हर सरकार की, यहाँ पे आपको एक चीज समझनी होगी कि हर सरकार की अपनी एक विचारधारा होती है, हर सरकार का अपना एक पहलू होता है। जैसे आज हम नेपाल की बात करें तो नेपाल में पीएम चेंज होता है तो उस पीएम की अपनी प्रेफरेंस भी चेंज होती है। वहां पे एक पीएम आते हैं जो भारत के सपोर्ट में होते हैं, जब इलेक्शन होते हैं नए पीएम आते हैं तो वो China के सपोर्ट में होते हैं। सेम चीज है दूसरे देशों के साथ, बांग्लादेश में साथ एक बांग्लादेश होते हैं जो प्रो इंडिया होते हैं, कुछ होते हैं एंटी इंडिया होते हैं। जैसे श्रीलंका में कुछ पीएम प्रेसिडेंट होते हैं जो प्रो इंडिया होते हैं, एंटी China होते हैं, या प्रो China एंटी इंडिया। तो हर सरकार का, हर सरकार का अपना एक तरीका होता है दूसरे कंट्री से डील करने का, अपना एक झुकाव होता है दूसरे कंट्री डील करने का। तो यहाँ पर भी बिल्कुल ऐसी बात है और बहुत ही सिंपल बात है, ऐसा नहीं कि ये कि सिर्फ यहाँ पर है, ये दुनिया भर में देखा जाता है। जैसे ट्रंप थे वो रशिया के साथ, रशिया के साथ उनके अलग रिश्ते थे, बाइडन के रशिया के साथ अलग रिलेशन है, आप कह लीजिए जो यूके के प्राइम मिनिस्टर उनका अलग टेक है। तो ऐसे हर देश के बीच में होता है। यहाँ पर भी वैसे ही सोलोमन आइलैंड के जो प्राइम मिनिस्टर थे उनका झुकाव किसकी तरफ था? China के प्रति था, न कि Taiwan के प्रति। उन्होंने अपनी साइड स्विच कर ली थी, उन्होंने अपनी साइड स्विच कर ली थी कि अब वो China की तरफ है, Taiwan की तरफ नहीं है। जब ये चीज हुई थी, जब ये चीज दिखी थी, सोलोमन के जो पीएम थे उनकी तरफ से China की तरफ झुकाव दिखा था, तो सोलोमन के अंदर ही कुछ लोग रहते हैं जो, जिन लोगों ने इसका प्रोटेस्ट किया था, जिन लोगों ने इसका प्रोटेस्ट किया था उन लोगों का एक्सेप्टेबल नहीं था कि आप China का साथ क्यों दे रहे हो, आप तो Taiwan का साथ दो। अब देखिए यहाँ पे एक चीज ये दिखती है, अगर आप, मैं आपको मैप दिखाऊं, आप देखिए इस मैप के अंदर आप मुझे बताएं, आप मुझे बताएं, अगर सोलोमन आइलैंड यहाँ पर है, सोलोमन आइलैंड यहाँ पर है, China यहाँ पर है। आज सोलोमन आइलैंड China के साथ कुछ भी करता है, कुछ भी करता है तो यहाँ की पब्लिक को क्या फर्क पड़ता है? आप मुझे बताएं, क्या उनका कोई रिलेशन है, कोई एंसेस्ट्रल रिलेशन है, कोई हमारे पुरखों के कुछ संबंध है? ऐसा कुछ भी नहीं है, राइट। लेकिन यहाँ पर फिर भी प्रोटेस्ट होते हैं। इससे एक बात हमको समझ में आती है कि हर देश के अंदर, हर देश के अंदर अपने अपने विचारधारा के कुछ गुट होते हैं, अपनी अपनी विचारधारा के कुछ ग्रुप्स होते हैं, उनका एक टेक होता है, वो लिबरल्स कह लो उनको, या फिर लेफ्टिस्ट कह लो, या कुछ भी कह लो, आप उनको, उन लोगों को सरकार के किसी न किसी स्टेप से कोई ना कोई दिक्कत होती है तो वो अपने विचार को रखने के लिए, अब क्योंकि हर लोकतंत्र देश में बिल्कुल आज़ादी है, तो अपने विचार को रखने के लिए वो प्रोटेस्ट करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं। बाकी उनकी पर्सनल लाइफ में ऐसा कोई दिक्कत नहीं आ रही है, उनकी जिंदगी आराम चल रही है, लेकिन फिर भी उनको प्रॉब्लम किस बात से है कि वो Taiwan के प्रति न जाकर China के प्रति है, और उन्होंने दंगे करे थे, और कुछ छोटे मोटे दंगे नहीं है, बड़े लेवल पर दंगे किए थे। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये कुछ पिक्चर्स हैं, ये देखिए जल रहा है पूरा ये एरिया है, ये पिक्चर्स दिखाते हैं किस तरह के बड़े दंगे थे। और यहाँ पे मुद्दा क्या था कि भाई हमारे पीएम ने China को सपोर्ट क्यों किया, Taiwan को सपोर्ट क्यों नहीं किया। तो यहाँ पे दिखता है कि हर देश के अंदर अपनी एक छोटे छोटे गुट होते हैं जिनको फॉरेन फंडिंग होती है, और वो उन फॉरेन फंडिंग का पूरा इस्तेमाल करके जो सरकार है उस पर दबाव बनाने की कोशिश करते हैं, सरकार पे दबाव बनाने की कोशिश करते हैं, सरकार को अपने प्रेशर में रखने की कोशिश करते हैं। तो जब ये चीज हुई, सोलोमन आइलैंड के जो पीएम थे उन्होंने China को फेवर किया, तो प्रोटेस्ट हुए थे, राइट्स हुए थे, इसीलिए वहां पे दंगे होते। और वहां पे उसके बाद उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ था, ऑस्ट्रेलिया ने ऑस्ट्रेलिया ने ऑस्ट्रेलिया ने अपनी जो डिप्लॉयमेंट है वो कहाँ पे कर ली थी, सोलोमन आइलैंड के अंदर कर दी थी, मिलिट्री डिप्लॉयमेंट ट्रूप्स के लिए। यहाँ पे क्या लिखा है, Australia Solomon Island bilateral security treaty. अब देखिए ऑस्ट्रेलिया की भी ऑलरेडी सोलोमन आइलैंड के साथ ट्रीटी है, वो क्यों है, उसका एक दूसरा कारण है। उसका कारण कोई उसका कारण कोई पॉलिटिकल नहीं है, उसका कारण सिंपल सा है। आप मुझे बताएं, एक चीज बताएं, अगर ये छोटा सा देश है, ये छोटा सा देश है सोलोमन आइलैंड, जिसकी खुद का एक खुद की एक मिलिट्री इतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होगी, खुद की इकोनॉमी इतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होगी, तो जाहिर सी बात है सोलोमन आइलैंड के पास सबसे नज़दीकी डेवलप्ड देश कौन सा है, सबसे विकसित देश कौन सा है सोलोमन आइलैंड के पास, ऑस्ट्रेलिया है। तो जाहिर सी बात है अगर इस देश को कभी कोई दिक्कत पड़ती है, पपुआ न्यू गिनी इसको कोई दिक्कत पड़ती है, तो कौन जाएगा मदद के लिए, या कौन सपोर्ट करेगा, असिस्ट करेगा, वो कौन करेगा, ऑस्ट्रेलिया करेगा। तो इन देशों ने एक आपसी एक छोटा सा अग्रीमेंट कर रखा ऑस्ट्रेलिया के साथ कि कभी हमारी आर्थिक संकट आता है, बहुत बड़ा संकट आता है, कभी हमको मिलिट्री की जरूरत पड़े, ट्रूप्स की जरूरत पड़े, तो प्लीज आप हमारे साथ कोऑपरेट कीजिएगा और प्लीज हमारी आप हेल्प कीजिएगा। ये जाहिर सी बात है। अब जब ये चीज हुई थी तो इस दौरान एक treaty, so Australia Solomon Island bilateral security treaty, देखिए मिलिट्री ट्रीटी ट्रीटी है ये 2017 में साइन की गई थी। ये देखिए ये कुछ आर्टिकल्स है, what is behind unrest in the Solomon Island. ये जो सोलोमन आइलैंड के अंदर अनरेस्ट, अनरेस्ट का मतलब होता है राइट्स हो गए, दंगे फसाद हो गए, इसके पीछे मूल कारण क्या था वो यहाँ पे मैं आपको बता चुका हूँ, क्योंकि सोलोमन पीएम ने अपना शिफ्ट बदल लिया था, अपना शिफ्ट कर लिया था, अपनी जो अलायंस थी, अपना जो टिल्ट था, अपना जो झुकाव था वो China के प्रति कर लिया था। अब देखिए ये चीज मैं आपको समझा चुका हूँ कि देखिए अगर China के China और Taiwan आज दोनों साथ में नहीं है, China और Taiwan के आपस में रंजिश है, आपस में इनके इश्यूज है, आपस में इनकी प्रॉब्लम्स है, तो अगर कोई देश China का दोस्त बन रहा है और जो Taiwan का देश आज कौन है, यूएसए है, ऑस्ट्रेलिया है, कह ले जो फाइव आइज ग्रुप है, जो वेस्टर्न कंट्रीज है, जो पश्चिमी देश है, वो सब किसके दोस्त हैं, वो Taiwan को दोस्त तो क्या है, लेकिन हाँ इसका इस्तेमाल करते हैं China को नर्वस करने के लिए, China China पे लगातार प्रेशर बनाए रखने के लिए वो इस्तेमाल करते हैं Taiwan का। अब जब सोलोमन आइलैंड China से China से मिलेगा और ये आपस में तो कहते हैं ना दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो उसी तरह की बात है ये, उसी तरह की रणनीति, उसी तरह की राजनीति है इसके पीछे। अब ये कोई इसके दोस्त नहीं है, लेकिन इनको दिक्कत है कि अगर ये China के साथ नजदीक में आएगा, अब जो जो देश Taiwan को सपोर्ट कर रहे हैं, अभी Taiwan शिफ्ट होकर China आ गए, तो ये जो देश है ये नाराज हो गए, जो यूएसए है, जो पश्चिमी देश है, तो ये इस इसी वजह से Taiwan इस कॉन्टेक्स्ट में आ जाता है, इसलिए Taiwan भी इस एंगल का हिस्सा बन बन जाता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिखा, Solomon Islands PM may avail China's help to undermine democracy as official. कुछ जो ओपोजिशन के लीडर थे सोलोमन सोलोमन देश के अंदर जो ओपोजिशन के लीडर थे, उन्होंने ये बात बोली थी कि शायद आ, जो ये पीएम है सोलोमन के पीएम, वो China के नज़दीक जाएंगे क्योंकि वो डेमोक्रेसी की इज्जत नहीं करते हैं। तो लोग डेमोक्रेसी के नाम पे, लिबरल आइडियाज़ के नाम पे ये लोग इसका मिसयूज करते हैं। ये खुद में तो बहुत अच्छे सिद्धांत है, डेमोक्रेसी खुद में अपना एक बहुत अच्छा सिद्धांत है, लेकिन अब क्या हो रहा है, ऐसा देखा जा रहा है और बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है कि लोग डेमोक्रेसी के नाम पे, लिबरल आइडियाज़ के नाम पे, ह्यूमन राइट्स के नाम पे, ह्यूमनिज्म के नाम, ह्यूमैनिटेरियन डील्स के नाम पर बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं। अब यूक्रेन को देख लीजिए, यूक्रेन पूरा देश तबाह हो चुका है। यूक्रेन अपने जो जहां पर था अपने डेवलपमेंट से तकरीबन 50 से 60 साल पीछे जा चुका है ऑलरेडी, पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका है, बर्बाद हो चुका है। क्यों? क्योंकि उनका एक आइडिया था, उनका एक आइडिया था democracy, democracy, liberal, humanity, human rights, ये सब वो सब। अब पूरा देश बर्बाद हो गया। आप मुझे बताओ उसको उठने में कम से कम तीस साल वापस लग जाएंगे, तीस से चालीस साल और लग जाएंगे यूक्रेन को वापस उठने में। कहने का मतलब बस ये है कि जो देश हैं वो इस चीज को समझ नहीं रहे कि किस तरह से जो बड़े देश हैं जैसे अमेरिका हो गया, ये लोग डेमोक्रेसी के नाम पर, डेमोक्रेसी का नाम को इस्तेमाल करके वो आपको इस तरह से कन्विंस करते हैं, आपको कन्विक्शन देते हैं कि प्लीज आप डेमोक्रेसी के नाम पे दबे ना। अब नहीं दबे तो हजारों लाखों लोग मारे, हजारों लोग मारे गए यूक्रेन के अंदर, हजारों लोग पलायन कर गए, उनको अपना घर छोड़ के जाना पड़ा। क्यों? क्योंकि सिर्फ आ, उनका एक नारा था कि हम डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी। देखिए डेमोक्रेसी तो पहले भी थी, रशिया को डेमोक्रेसी से कोई दिक्कत नहीं थी, रशिया ने तो पहले कभी अटैक नहीं किया था यूक्रेन पे। आप समझिए इस चीज को, किस तरह से जो बड़े देश हैं वो इसका मिसयूज करवाते हैं छोटे छोटे देशों से। तो यूक्रेन को क्या बना लिया, सिर्फ एक मोहरा बना लिया, सिर्फ एक प्यादा बना दिया कि हमको सिर्फ रशिया को छेड़ना है, और यूक्रेन को पता तक नहीं चला है। तो कहने का मतलब है कि ह्यूमन राइट्स के नाम पर, लिबरलिज्म के नाम पर, डेमोक्रेसी के नाम पर काफी बड़े देश इसका मिसयूज करते हैं, काफी गलत इस्तेमाल करते हैं। वही चीज यहाँ पर देखी गई है। देखिए पूरे दंगे के ये फोटोज हैं यहाँ पर। ओके, अब बात अब ये है कि अब जो China और Taiwan है इनके बीच के जो रिलेशंस है क्या वो पूरी तरह से बिगाड़ बिगड़े हुए हैं। देखिए 1949 के के दौरान तब से लेके China, अब ये अपने आप में एक अलग हिस्ट्री है, इसके लिए अलग से लेक्चर बना के मैं लेकर आऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पे अलग से लेक्चर बना के आऊँ कि China और Taiwan के असली में रिलेशन क्या है, तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में जरूर डालें, मैं इस पर अलग से एक अच्छा डेडी, वेल डेडिकेटेड लेक्चर लेकर आऊंगा। अब आप बस इतना जान लीजिए अभी के लिए कि 1949 से 1949 से 1949 से इनके आपस के रिलेशन बहुत ज़्यादा खराब है। और ये ये China कहता है कि Taiwan हमारा देश है, Taiwan कहता है नहीं हम आपके देश नहीं, हम अलग से खुद के देश, हम हम हमारा खुद का देश अलग है, हम China के पार्ट नहीं है। और China कहता है कि नहीं आप Taiwan के साथ हो, बस वही रंजिश है, मोटा मोटा तो यही है। अब इसमें क्या होता है कि इसकी फिर भी आज China और Taiwan आपस में काफ़ी हद तक मिले जुले हुए हैं, मिले जुले हुए क्यों? क्योंकि इनकी रेस सेम है, एथनिक ग्रुप सेम है, इनके लोग दिखने में सेम है, जो इनकी नस्ल है वो तो सेम ही है, जो इनके जो कल्चर है, इनका जो आइडिया है, आइडियोलॉजी है, कल्चर है, सब कुछ सेम है आपस में, तो आपस में ट्रेड तो होता ही है। इसलिए काफ़ी हद तक China भी Taiwan पर निर्भर है और Taiwan भी काफ़ी हद तक China पर निर्भर है। अब क्योंकि China और Taiwan दोनों आपस में निर्भर हैं, दोनों China आपस में निर्भर है, इसलिए Taiwan को जो दूसरे देश है, यूएसए हो गए या जो पश्चिमी देश हो गए, ये सब इसका यूज करते हैं China पे प्रेशर डालने के लिए। क्यों? क्योंकि इनको पता है कि China भी काफी हद तक Taiwan पर निर्भर है। आप समझिए इसको, इसे कहते हैं राजनीतिकरण, इसको कहते हैं जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स इसे कहा जाता है। Taiwan and China are locked in economic cooperation, co dependence. दोनों ही देश China और Taiwan दोनों ही आपस में आर्थिक तौर पर एक दूसरे पर निर्भर हैं। यहाँ पे आर्टिकल दिखता है जियोपॉलिटिक्स ऑफ सेमीकंडक्टर चिप्स, क्योंकि देखिए Taiwan के अंदर Taiwan के अंदर सबसे बड़ी चिप कंपनी है, सबसे बड़ी चिप कंपनी दुनिया की। So TSMC overtakes Chinese tech giant to become Asia's most valuable stock. Stock market में जो उनकी चिप कंपनी सबसे ज्यादा है, आप यहाँ पे देखिए इसके अंदर The top ten semiconductor companies by market share, कहने का मतलब देखिए ये दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी, जब बात आती है चिप मेकिंग की, Taiwan सबसे बड़ी कंपनी टीएसएमसी किसके अंदर है, Taiwan के अंदर चिप मेकिंग कंपनी, जो इलेक्ट्रिसिटी इसके अंदर चिप बनने कंपोनेंट्स होते हैं, सबसे बड़ी चीज है यहाँ पर। तो China इलेक्ट्रिसिटी कंपोनेंट्स के लिए Taiwan पर पूरी तरह से निर्भर है, सबसे बड़ी कंपनी दुनिया के अंदर ये है। लेकिन यहाँ पे देखिए जिस तरह से Taiwan डिपेंडेंट है China के ऊपर, ये China का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, Taiwan top ten export partner. Taiwan अपना सबसे ज्यादा कंटेंट किसको एक्सपोर्ट करता है, China को एक्सपोर्ट करता है, उसके बाद करता है यूएसए को। तो यूएसए और China में देखिए इतना बड़ा गैप है। तो कहने का मतलब है कि Taiwan भी काफी हद तक China पे डिपेंडेंट है और China भी काफी हद तक Taiwan पे डिपेंडेंट है। जब आते हैं चिप की बात, जब इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स की बात आती है, तो इस बात का फायदा कौन उठाते हैं, जो पश्चिमी देश होते हैं वो इस बात का फायदा उठाते हैं कि हम Taiwan को अपने कंट्रोल में रखकर, Taiwan को अपने कंट्रोल में रखेंगे तो China के ऊपर प्रेशर बनेगा। तो एक कहते हैं ना, छेड़ने के लिए एक बहुत अच्छा बहाना है। तो Taiwan भी एक प्यादा की तरह बन सकता है, जिस तरह से यूक्रेन एक प्यादा बन गया था वेस्ट का, वैसे Taiwan भी एक प्यादा बन सकता है किसका, जो पश्चिमी देश होते हैं, जो यूएसए जो देश हैं ये वाले। तो इसलिए ये देखिए टीएसएमसी कंपनी के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, ये पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ दी गई है। ओके, सो मॉरिसन सेज, अब ये सब चीजें हुई उसके बावजूद भी मॉरिसन क्या कहते हैं, मॉरिसन कौन है बताता हूं मैंने आपको, ऑस्ट्रेलिया के पीएम है, वो खुद कहते हैं कि still Solomon Islands first option despite secret security deal with China. वो खुद कहते हैं कि ठीक है ओके, सोलोमन आइलैंड ने China के पास चला गया है, अपनी अपनी चला नहीं गया है बेसिकली, सॉरी वो सब वो कहने के लिए, लेकिन उन्होंने जो डील करी है China के नज़दीक आ गया है। किस तरह सोलोमन आइलैंड China के नज़दीक आया है, हुआ है ठीक है, लेकिन अभी भी ऑस्ट्रेलिया सोलोमन आइलैंड का भला चाहता है, अभी भी ऑस्ट्रेलिया सोलोमन आइलैंड को अपना ही दोस्त मानता है। ये सब बातें क्यों कही जा रही है, ये सब जो डिप्लोमेटिक बातें, ये सब मीठी मीठी बातें वो क्यों कही जा रही है, क्योंकि यहाँ पे देखिए Taiwan का जो ट्रेड सरप्लस है, Taiwan का with the United States exceeds twenty billion last year. Taiwan का जो ट्रेड है, Taiwan का जो व्यापार है वो किसके साथ बढ़ गया है, अमेरिका के साथ। क्यों? क्योंकि China के अंदर सबसे पहली बात तो यह है कि दो हज़ार सत्रह के दो हज़ार सत्रह के दौरान जब ट्रेड वॉर चला था, जो ट्रेड वॉर चला था यूएसए और China के बीच में, यूएसए ट्रंप भाई साहब के दौरान की बात कर रहा हूं मैं, तब उस दौरान यूएसए और China के बीच में जो ट्रेड वॉर चला था, पहला कारण वो। दूसरा कारण ये कि जब कोविड वायरस फैला था, है ना, जब वुहान वायरस फैला था, उस दौरान क्या हुआ था, सबसे बड़ी इकोनॉमी किसको हर्ट हुई थी, China. China की जो इमेज थी, ग्लोबल इमेज थी, वो काफी हद तक बेकार बिगड़ गई थी, काफी हद तक बेकार हो गई थी। इसलिए टी ये जो कुछ कंपनीज है Taiwan की, वो अपनी अपनी देश के अंदर वापस शिफ्ट हो गए थे। कहने का मतलब ये है कि जो ट्रेड वॉर जो चला था यूएस और China के बीच में, और जो वुहान कोविड नाइन्टीन वायरस था, इन दोनों सिचुएशन का नुकसान किसको हुआ है, China को नुकसान हुआ। अगर China को नुकसान हुआ तो फायदा किसको हुआ था, Taiwan को फायदा हुआ था। इसलिए यही चीज यहाँ लिखी, Taiwan को सबसे बड़ा फायदा हुआ था जब अमेरिका और China के बीच में ट्रेड वॉर चला था और कोविड नाइन्टीन सिचुएशन हुई थी, जिसकी वजह से China की इमेज काफी हद तक खराब हुई थी और चा, चा, China की जो इकोनॉमी वो भी काफी हद तक खराब हुई थी। तो ये चीज सबसे बड़ा फायदा किसको मिला, Taiwan को मिला। इसलिए ये तो बड़े देश है, इसलिए Taiwan को अपना दोस्त बना रहे हैं। लेकिन अब Taiwan के साथ फिर भी शिफ्ट चेंज किया है किसने, सोलोमन के पीएम ने China के पास जाकर। तो ये लोग अभी मीठी मीठी बातें करें सोलोमन के साथ, क्यों? क्योंकि उनको पता है, उनको पता है कि किस तरह से आज अगर सोलोमन आइलैंड पूरी तरह से China का हिस्सा बन गया, अगर हमने तो सोलोमन आइलैंड को नाराज कर दिया तो China अपना एक जो नेवल बेस है वो कहां बना लेगा? सोलोमन आइलैंड का, सोलोमन आइलैंड के अंदर बना देगा। क्योंकि ये सत्य बात है, yes the Chinese navy has more ships than USA. USA से ज्यादा China के पास नेवी है, यूएसए से ज्यादा China के पास नेवी है। लेकिन लेकिन प्रॉब्लम ये है कि यूएसए के पास सबसे ज्यादा नेवल बेसेस है। नेवल बेस क्या होते हैं कि आप कुछ टापू को इस्तेमाल करते हो, कुछ छोटे छोटे देशों को इस्तेमाल करते हो अपने मिलिट्री को डिप्लॉय करने के लिए, ताकि आप उस एरिया की निगरानी कर सको, उस एरिया के अंदर आप अपना जो दबदबा है उसको बढ़ा सको। तो ऐसे नेवल बेस अमेरिका के पास सबसे ज्यादा है, तकरीबन 800 से ज्यादा है और 70 देशों के अंदर फैले हुए पूरी दुनिया भर के अंदर। दुनिया भर में 70 देशों के अंदर तकरीबन 800 से ज्यादा नेवल बेसेस हैं अमेरिका के। और उस जगह पे अगर China कंपेयर किया जाए तो China के पास सिर्फ एक नेवल बेस है, कहाँ पे? जिबूटी के अंदर है, वो गल्फ रीजन के अंदर, जिबूटी के अंदर आता है। अब सिर्फ एक है तो China खुद चाहता है कि मेरा भी नेवल बेस बढ़े, तो वो उन्होंने क्या किया, सोलोमन आइलैंड को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करी और ये अग्रीमेंट हो भी गया है। इससे पहले China ने एक कोशिश करी थी पपुआ न्यू गिनी, ये एक छोटा सा देश है, यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको, आ, ये देखिए यहाँ पे एक छोटा सा देश है पपुआ न्यू गिनी, यहाँ पर ये वाला, ये सोलोमन आइलैंड के बिल्कुल नजदीक है। अब इनके साथ जो डील करी थी 2019 से 2020 के अंदर, वो डील कैंसिल हो गई थी। China ने इनको भी मनाने की कोशिश करी थी कि आपको सिक्योरिटी डील करने की कोशिश करी थी, लेकिन इन्होंने बदले में किसका डील कर ली, ऑस्ट्रेलिया के साथ कर ली, अमेरिका के साथ कर ली और China के साथ कैंसिल कर दी। तो China ने अगला अटेम्प्ट कहाँ मारा है, सोलोमन आइलैंड के अंदर बना है और ये डील हो चुकी है। तो इसलिए इसलिए कहा जा रहा है कि अगर China यहाँ पे आ जाता है, ये देखिए अगर मैं आपको इस मैप पे समझाऊं, अगर मैं आपको यहाँ पे समझाऊं, अगर China पपुआ न्यू गिनी तो खैर नहीं माना उन्होंने, वो China के कंट्रोल में नहीं आ पाए, तो सोलोमन आइलैंड ने डील कर ली है। अगर आज China यहाँ पे अपना बेस बना लेता है तो वो अमेरिका ऑस्ट्रेलिया को कंट्रोल कर सकता है, जापान को यहाँ से कंट्रोल कर लेगा, और जो इनका साउथ चाइना सी पे जो इनका दबदबा है, China जो अपना क्लेम कर रहा है साउथ चाइना सी में, वो दबदबा बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसकी जो रेंज है, इसकी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, सोलोमन आइलैंड की अपनी एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, इसकी वजह से वो अपने बाकी के जो बड़े बड़े दूसरे देश है, पड़ोसी ऑस्ट्रेलिया हो गया, अमेरिका हो गया, इन पर दबदबा कौन बना सकता है, China बना सकता है सोलोमन आइलैंड के मदद से। तो यहाँ पे स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, पहली बात ये। दूसरी बात ये, इतनी मीठी मीठी बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब जो सोलोमन के जो लोग हैं, यहाँ के जो पीएम है, इनको खुद को पता चला है कि इनका पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, उनको खुद को पता चल चुका है कि उनका पोटेंशियल बहुत ज्यादा है और वो इस्तेमाल करते हैं। और ऐसा नहीं है सोलोमन आइलैंड को शरीफ मतलब बहुत ही बहुत ही कोई भी चाहेगा तो उसको अपनी तरफ ले लेगा, ऐसा नहीं है। अब ये जो देश है ये खुद देश बैलेंस करेगा China को और ऑस्ट्रेलिया को अपने स्वार्थ के लिए। जैसे आज नेपाल है, नेपाल क्या करता है, इंडिया को नाराज करता है तो China उसका दोस्त बन जाता है। अप, अपना अगर इंडिया से काम निकलवाना होगा तो China का दोस्त बन जाएगा, China से अपना काम निकलवाना होगा तो इंडिया का दोस्त बन जाएगा, यही चलता है। तो वैसे वैसा ही काम सोलोमन आइलैंड कर सकता है कि अपना काम निकलवाना पड़ेगा तो ऑस्ट्रेलिया से निकालना पड़ेगा तो China का दोस्त बन जाएगा, China से निकलवाना पड़ेगा अपना काम तो ऑस्ट्रेलिया का दोस्त वो बन जाएगा। तो इस तरह का ये पूरा पॉलिटिक्स चलेगा क्योंकि इनकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन और China को भी इसकी जरूरत है। तो क्योंकि इनको अपनी जरूरत काफी हद तक महसूस हुई है, उनको लगा है कि हमारी भी एक इज्जत है, हमारी भी हमारा भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले हो सकता है China और यूएसए के बीच में, तो हम भी अपनी डिमांड पूरी तरह से रखेंगे। तो ये सब बातें हैं। यहाँ पे देखिए Pacific island suffer from poverty, unemployment and lack of infrastructure. एक एक डर जो पश्चिमी देश है उनका ये है कि जिस तरह से जिस तरह से अब देखिए ये जो देश है ये कोई अमीर देश नहीं है, गरीब देश है, यहाँ पर गरीबी फैली हुई है। जिस तरह से सोलोमन आइलैंड के आसपास छोटे छोटे टापू हैं, छोटे छोटे देश हैं, इनके अंदर भी गरीबी है। अगर यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रॉस्पेरिटी होती है, अगर यहाँ पे China प्रॉस्पर करता है, जैसे आज इतना ज़्यादा लोन पाकिस्तान को दे रखे हैं, जो दूसरे देश को दे रखे हैं, अगर उस तरह के लोन अगर China ने सोलोमन को दे दिए तो यहाँ का देश प्रॉस्पर होगा, यहाँ का देश प्रॉस्पर होगा तो बाकी के जो इर्द गिर्द के छोटे छोटे देश हैं वो भी इंपैक्ट होंगे, उनको भी लगेगा कि यार हमको भी China से दोस्ती कर लेनी चाहिए, अगर हम China से दोस्ती कर लेंगे तो शायद हमारे हमारी भी इकॉनमी स्ट्रांग हो जाएगी, हम भी काफ़ी अमीर बन जाएंगे। तो वो सारी बातें इसके अंदर आती है, इसलिए एक नर्वसनेस ये भी है इसके अंदर। ओके, अब अब यहाँ पे एक चीज ये लिखी हुई है नॉर्थ कोरिया। दूसरा डर ये है कि नॉर्थ कोरिया ऑलरेडी, अब जैसे नॉर्थ कोरिया की बात करी मैंने, नॉर्थ कोरिया यहाँ पर है, साउथ कोरिया यहाँ पर है। नॉर्थ कोरिया खुद क्लेम करते हैं, यहाँ पे गुआम आइलैंड है, यहाँ पर तकरीबन इस जगह कोई है गुआम आइलैंड है। गुआम आइलैंड के अंदर नॉर्थ कोरिया क्लेम करता है कि हमारे पास ऐसी ऐसी मिसाइल है जहां पर हम गुआम आइलैंड को उड़ा सकते हैं, उसको अटैक कर सकते हैं। क्यों? गुआम आइलैंड के अंदर यूएसए का, अमेरिका का सबसे बड़ा नेवल बेस है, अमेरिका का सबसे बड़ा नेवल बेस गुआम आइलैंड के अंदर है। तो जब इसको थ्रेट कर सकता है और यहाँ पर अगर China आ गया तो मान के चलिए कि जो पूरा एरिया है वो अमेरिका के हाथ से निकल जाएगा। और जापान जो अमेरिका का ही बिल्कुल बच्चा माना जाता है, चाइल्ड ऑफ अमेरिका कंसिडर किया जाता है जापान को, ये पूरी तरह से घिर जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि सोलोमन आइलैंड का काफी हद तक यूज हो जाएगा, इसलिए अमेरिका सब डरे हुए हैं। और यही कारण है कि आज भी ऑस्ट्रेलिया मीठी मीठी बातें कर रहे हैं सोलोमन आइलैंड के प्रति। ये जो बात करी कि आज भी हमारे लिए प्रायोरिटी है सोलोमन आइलैंड, ये बात यहाँ लिखी है। उसके बाद नॉर्थ कोरिया की बात हम कर चुके हैं। यहाँ देखिए ये एक ये ये अमेरिका है, अमेरिका के जितने भी जो लोकेशंस है, देखिए जापान के अंदर नेवल बेस है, साउथ कोरिया में नेवल बेस है उनका, फिलीपींस में नेवल बेस है, गुआम आइलैंड ये रहा, ये रहा गुआम आइलैंड, जहाँ पे नॉर्थ कोरिया बात करता है कि यहाँ पे मैं अटैक करके मिसाइल पूरे बेस को उड़ा सकता हूँ अमेरिका के। ऑस्ट्रेलिया के अंदर इसका बेस है, न्यूजीलैंड में इसका बेस है। अब यहाँ पे सोलोमन आइलैंड आता है। अगर अब ये सभी जगह क्या है, ये सभी जगह अमेरिका का दबदबा है। अगर China बीच में, बिल्कुल ठीक बीच में अगर अपना नेवल बेस बना लेता है तो आप ये मान के चलिए इसका जो स्फेयर है वो इतना ज्यादा इंपैक्टफुल होगा कि ये जो दबदबा है यहाँ पे अमेरिका का वो काफी तक कम हो जाएगा, क्योंकि अगर एक भी नेवल बेस बन गया China का यहाँ पर तो जो दबदबा है कम हो जाएगा। इसलिए Taiwan का एंगल आई होप मैं आपको समझा पाया हूँ। इसलिए जो बाकी पश्चिमी देश हैं, जो यूएसए हो गया, अमेरिका हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, इंग्लैंड हो गया, ये सभी देश डरे हुए हैं, डरे हुए नहीं है, नर्वस हो गए हैं कि हाँ China भी इस तरह का काम कर सकता है और हमारे दबदबे को, जो हमारा डर है वो काफी तक खत्म कर सकता है, हमारा जो हमारा जो प्रभाव है इस क्षेत्र के अंदर उसको काफी तक कम कर सकता है। तो इसलिए डील इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सी हो गई थी। तो मैंने आपको समझाया कि किस तरह से क्या कारण रहे कि ऑस्ट्रेलिया जापान के साथ अग्रीमेंट क्या है, सोलोमन आइलैंड ने China के साथ अग्रीमेंट क्या है, यूएसए की नाराजगी क्या है, ऑस्ट्रेलिया की नाराजगी क्या है, China के स्वार्थ क्या है, और जो बाकी जो जो पश्चिमी देश है उनका स्वार्थ क्या है इसके संदर्भ में, सोलोमन आइलैंड का खुद का स्वार्थ क्या है, ये सभी बात हम डिस्कस कर चुके हैं। नेवल बेस क्या होता है, China और Taiwan किस तरह से एक दूसरे पर निर्भर हैं, किस तरह से Taiwan, China, Solomon island तीनों आपस में डिपेंडेंट है, Taiwan किस तरह से इसका हिस्सा बन जाता है और किस तरह से अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है Taiwan का ताकि China के ऊपर दबदबा बना के रखा जा सके। अगर आप चाहते हो कि मैं China और Taiwan के लिए एक बहुत अच्छा स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो लेकर आऊँ जिसके अंदर मैं पूरा इतिहास कवर करूंगा, तो प्लीज़ अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि मैं इस पर एक वीडियो लेकर आ सकूँ। Thank you so much for your cooperation. This is Khushwant Singh signing off. जय हिंद।